पुलिस का नाम सुनते ही हाथ पैर फूल जाते हैं। अगर कभी पुलिस के चकर में पढ़ गए तो ये समझ नहीं आता कि क्या करें क्या ना करें। लेकिन डरने की जरूरत नहीं है। दंड प्रक्रिय सहिंता याने की CRPC ने आपको कुछ अधिकार दिये हैं। जब पुलिस आप पर कारवाई करने आए तो आप इन अधिकारों का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको वो कौन-कौन से अधिकार मिले हैं। जिसका प्योग आप पुलिस या कारवाई के वक्त कर सकते हैं। आईए जानते हैं कुछ अधिकार जो कानून ने देश के हर नागरिक को दिये हैं। जब पुलिस आपको गिरफतार करने आएं तो CRPC की धारा 50 के अनुसार आपको यह अधिकार दिया गया है कि आप पुलिस से अपनी गिरफतारी का कारण पूछ सकें और पुलिस को यह कारण बताना भी पड़ेगा। अगर वो देने में आसमर्थ है तो पुलिस को खुद उसके परिवार को जानकारी देनी होगी। CRPC की धारा 41 B के अनुसार पुलिस को एक अरेस्ट मेमो तियार करना होता है। जिसमें गिरफतार करने वाले पुलिस अधिकारी की रैंक, गिरफतार करने का टाइम और पुलिस अधिकारी के अतिरिक्त वाँ मौझूद प्रतेक्ष दर्शी के भी हस्ताक्षर होते हैं। इस मेमो में गिरफतार किये गए व्यक्ति से भी हस्ताक्षर कराना अनिवार रहे है। पुलिस किसी व्यक्ति को 24 घंटे से ज्यादा हिरासत में नहीं ले सकती है। पुलिस को रात में गिरफतार करना होगा तो पुलिस को एरिया मजिस्ट्रेट से इजादत लेनी होगी। CRPC की धारा 46 के मताबिक महिला को केवल महिला पुलिस कर्मी ही गिरफतार कर सकती है। कोई पुरुष पुलिस कर्मी किसी महिला को हाथ नहीं लगा सकता। CRPC धारा 451 के मताबिक गिरफतार किये गये व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्त का ख्याल पुलिस को रखना होता है। दंड सहिता के अलावा भारतिय समिदान ने भी आपको कुछ मौलिक अधिकार दिये हैं। समिदान के अनुछेद 21 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कानुन द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। सविधान के अनुछेद 22 के नुसार अगर किसी व्यक्ति को मन माने तरीके से हिरासत में लिया गया हो तो उसे तीम तरह की स्वतंतरता मिलती है पहली हिरासत में लेने का कारण बताना होगा दूसरी 24 गंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा और तीसरी गिरफतार व्यक्ति को अपनी पसंद का वकिल चुनने का अधिकार होगा अगर ये अधिकार आपको पता हो तो कोई भी आपको गैर कानून धन से गिरफतार नहीं कर सकता इसलिए अपने इन अधिकारों के बारे में जान ले और याद रखे